जब कभी आप software पे login करते हैं जैसे open करते हैं software को तो आपके सामने ऐसा कुछ interface आता है जो आपको अभी screen पे visible हो रहा होगा I think screen आप सभी को visible है अब देखिए जब आप Revit को open करते हैं तो आपके सामने ये एक starting window आता है क्यों ये starting window अगर कोई ज्यादा पुराने versions पर जाएं जैसे 2021 से किसी पुराने version पर जाएंगे 2019-2020 तो उसका interface starting window थोड़ा differ करता है लेकिन 22, 23, 24 या even 25 तो उसका interface starting window के वल इसी type का आता है अब इस starting interface को अगर हम समझने की कोशिश करते हैं ये starting interface दो पार्ट में डिवाइड किया गया है उपर एक जगा लिखा है models और नीचे लिखा है families अब अभी आप लोग AutoCAD को use कर रहे हैं AutoCAD में क्या होता है आप drawing बनाते हैं और drawing बनाते वक्त आपको किसी specific standard component की need होती है तो आपने वो as a block बना कर रखते हैं जिसको आप अपने profile अपने CAD फाइल के अंदर उसे import कर लेते हैं block को सेम उसी तरह यहाँ है अगर model की बात करें तो यह हमारा main project होगा उस project पर काम करते वक्त हमें requirement होगी किसी components की family तो वो हम as a family यहाँ import करेंगे family मतला 3D component जो block AutoCAD में 2D में होते हैं यहाँ 3D में हम family बोलते हैं और model मतला हमारा project CAD में हम CAD फाइल बोलते हैं उसको कोई भी new project start करना है अब हमारा जो main इस training का जो main logic है वो यह है कि हमें rabbit MEP के tools समझ आएं हम उन tools को किस तरह use करते हैं उसकी modeling करने के लिए उसको detail करने के लिए उसकी sheets convert करने के लिए उसका bill of quantity prepare करने के लिए यह सारे work हम लोग कर सकते हैं with the help of rabbit अब हम बात करेंगे HVAC, plumbing, electrical and firefighting का तो उन चारो case में हम लोग जो rabbit use का application यूज करते हैं वो क्यालाता है rabbit MEP, mechanical, electrical and plumbing लेकिन rabbit एक common software है जिसा आप total, top, अपने title बार पर check कर सकते हैं वहाल लिखा है autodesk rabbit 2023 अब 2023 की जगा version लिखा हो सकता है कोई भी autodesk parent company है जिसने इस software develop किया rabbit 23 वर्जन है home लिखा है यह हमारा main है जब भी आप software को open करेंगे तो वो home tab को open करता है left hand side में जहां rabbit का icon आ रहा है corner पर उसके just side में आप cursor लेकर जाएंगे वहां एक home का button होता है home tab shortcut भी देखो home के side में ही bracket के अंदर उसका shortcut लिखा है control प्लस D रविट में हर एक command हर एक tool के लिए shortcut होना ज़रूरी नहीं है कुछ चीजों के लिए shortcuts available हैं जो common use के लिए कुछ commands होती हैं उनके लिए हम लोग shortcuts पढ़ते हैं लेकिन जैसे मैंने बोला हर एक command का shortcut set नहीं है हां Revit हमें यह facility देता है कि हम shortcut अपना खुद से create करना चाहते हैं हम shortcuts create कर सकते हैं वो आगे चलके देखेंगे shortcut कैसे create होता है लेकिन possibilities है right side में उपर की तरफ यहां sign in का option दिया गया है अब देखें यह depend करता है आपके पास कौन सा license है account की detail उसके according आप यहां login कर सकते हैं यह depending on आप किस industry में है क्या licensing availability है उसके according आप यह चीज़े check out कर सकते हैं नहीं तो आप नीचे की तरह आएंगे जैसे मैंने बोला दो जगा categorize है यह हमारा window एक जगा लिखा है models और थोड़ा scroll down करेंगे एक जगा लिखा है families अगर आपने कभी Revit पे काम नहीं किया है अपने systems के उपर तो यहां आपको कुछ sample projects नजर आएंगे architecture sample, structure का sample, MEP का sample या construction का sample इस तरीके से कुछ sample projects मिलेंगे हम बात करें कोई भी existing sample अगर आप open करते हैं, just click करेंगे तो वो open हो जाएगा लेकिन उससे पहले हमें कुछ चीजों को समझना जरूरी है कोई project आपको open करना है, project का मतलब model, model जब भी बात आए तो हम project की बात कर रहे हैं पुराने versions में model की जगा project ही लिखा होता था rabbit पर, अब new versions में उसने उसको model कर दिया है अगर आपको कोई model open करना है, आप यहां आएंगे open a rabbit model, open वाली file पर open पर click करेंगे location पर जाएंगे, जहां भी आपका कोई model होगा, आप उस model को select करेंगे और उस model को select करेंगे, open पर click कर देंगे, model open हो जाएगा इस तरीके सा आपने भी open किया होगे, कुछ models जैसे फॉरान example हम बात करें, मुझे कोई model open करना है, in general मैंने उस model को select किया, just select करके आपने open पर click किया जैसे आप open पर click करेंगे, वो rabbit आपके model को open कर देगा इस तरीके का कुछ interface आएगा, वो model आपको दिखाई देगा यह तरह किसी project को जो already existing है, आप उसको open करना चाहते हैं तो आप open कर सकते हैं, मैं भी इसको close कर देता हूँ सेम इसी तरह किसी family component को आप open करना चाहते हैं तो आप family वाले open पर click करेंगे, किसी भी family component को select करेंगे आपको उसकी location के बारे में पता होना जरूरी है, कि उसकी location कहा है आपकी sense में बात करें, तो माल लिजे आपको कोई एक component open करना है water side component, कोई pump आप use कर रहे हैं, centrifugal pump, आप उसको open करेंगे तो यह एक family component है, as a hydraulic pump इस type से आप open कर सकता है तो depending on कि आपके पास क्या availability है, उसके according आप उनको open करके try कर सकता है हमें, आप लोग जैसे AutoCAD पर काम कर रहे हैं, जब आप AutoCAD की file को save करते हैं तो उसका format क्या होता है AutoCAD file का, .dwg, यही format होता है सेम इसी तरह, आपको सबसे पहले बात करें तो Revit के file formats के बारे में पता होना ज़रूरी है जैसे for an example, हम बात कर रहे है project की, project का मतलब क्या है? model से, project का मतलब हमारा है model आप Revit पर कोई project बना रहे हैं, project में दो categories हो सकती है पहले category हो सकती है project का model जब आप किसी project को बनाएंगे और उसे save करेंगे उसका file format होगा .rvt जैसे AutoCAD की file .dwg format में save होती है वैसे ही Revit का project आप save करते हैं, वो .rvt format में save होता है अगर model बनाना है, जैसे आपने देखा होगा जब आप AutoCAD में कोई new CAD file बनानी होती है आप Ctrl N press करते है new file के लिए तो वो आपको कुछ templates के option देता है आपको template choose करना होता है आता है na ACAD ISO या ACAD ये नाम लिखे होते है templates के आप उसको choose करते हो AutoCAD का का काम start करने के लिए कोई new drawing बनाने के लिए वो चीज क्या होती है, क्या क्यालाती है, template अगर आपको कोई project create करना है आपको उससे बहले उसका template select करना होता है तो अगर template के file की बात करें, format क्या होता है वो होता है .rte महीं पर दूसरी category पर आते हैं दूसरी category हमारे पास है family in general इसको क्या बोल सकते हैं? component जैसे किसी building के अंदर कोई door होता है, कोई window होता है HVAC की terms में बात करें तो HVAC में VAV होता है, AHEU होता है duct की बात करें तो duct fittings में elbow होती है, T होती है duct का end cap होता है, plumbing की sense में बात करें तो आपको T लगाना है elbow लगाना है कहीं पर, कोई आपको plumbing fixture प्लेस करना है जैसे WC, वो सब क्या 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 लाते है? family component अब family components हमारे पास कुछ बने हुए होंगे उसी तरीके से हम बात करते हैं, जैसे हम बात करें अगर component के बारे में जो component का file होता है, बना हुआ उसका format होता है .rfa Revit family और अगर आपको उस family को create करना है तो अगेन आपको family का भी template चाहिए family का जो template होता है उस template का जो format होता है उसे हम कहते है .rft .rft project start करना है, template चूज करना है .rte file format होगा, project के template का कोई family create करना है उसके लिए template चूज करना है तो उसका file format क्या होगा .rft आप family को save करेंगे तो उसका format होगा .rfa आप project को save करेंगे तो उसका format होगा .rvt यह 4 file formats आपको हमेशा पता होना जरूरी है यही define करते हैं आपके पास किस type की file है कुछ पूछ रहे हैं किसी को इसके बारे में file formats related तो आप पूछ सकते हैं Yes, please inputs देते रहे हैं आपकी side के inputs बहुत जरूरी हैं जिससे पता चलेगा आप कितना attentively lectures को attend करना है जयेश, जयान, विनीद, थर्शल, उतकर्ष ओकी, वापस आते हैं cross check करने के लिए आप जब किसी model को open कर रहे होते हैं जैसी मैंने open पर click किया आप किसी file को select करते हैं तो तहीं से देखो file के नाम के end में क्या लिखा है .rvt मैंने highlight किया देखो क्योंकि यह project का model है वही पर अगर मुझे कोई नया project बनाना है नय project के लिए मुझे कोई template चूज करना है मैं browse पर click करूंगा किसी भी file format को select करूंगा नीचे की side आप देख सकते हैं क्या लिखा है file type .rte Revit template अगर मैं किसी family को open करने जाऊंगा किसी family file को select करता हूं नीचे आप देख सकते है file का format है .rfa Revit family अगर कोई new family create करनी है उसके template की file को check करूं तो नीचे देखो लिखा है .rft इस चार file formats होते हैं जिसके बारे में हमें starting में पता होना जरूरी है Revit पर काम करने के लिए अब बात या आती है कि किसी भी Revit के project को start करने के लिए हमें उसके interface को भी समझना जरूरी है कि किस तरह का interface होता है जब आप के पास जो भी sample projects available हैं आप उसमें से किसी दी sample project को open कर सकते हैं वो matter नहीं करता कि वो project कौन सा है आप किसी भी format को open कर ले model जो भी samples आपके पास आ रहे हैं आपको कुछ interface नजर आएगा अब वो interface कैसा होगा जैसे starting में जब आप first time open करेंगे मैं उस interface को आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरह का interface होगा जब आप पहली बार open करेंगे top पर आप देखेंगे title बार जहां लिखा है autodesk Revit 2023 उसके आगे लिखा है motion flyover that means उस file का नाम लिखा होगा उसके बाद लिखा structural plan level 1 यानि कि अभी हम जो है वो structural plan के first level को देख रहे हैं floor plan को left hand corner पर उपर होता है quick access toolbar जिसको आप जल्दी से access कर पाएं यह जो quick access toolbar होता है यह customizable होता है जैसे मुझे यहां पर कुछ options दिए गए है structural foundation मुझे इसका बहुत frequently use नहीं करना तो मैं right click करके उसको वहां से remove कर सकता हूं यानि कि जिस tool का use नहीं करना आप उसको वहां से remove कर सकते हो right click करके अगर किसी tool का मुझे ज़्यादा use करना होता है जैसे मैं systems tab पर जाता हूं यहां पर मुझे air terminal को ज़्यादा use करना है तो मैं इस पर right click करूंगा add to quick access यह terminal देखो ऊपर add होगा तो simply किसी command पर right click करके अगर आप add पर click कर दें वह उपर की side add हो जाता है कोईक access toolbar में इस तरह आप अपने कोईक access toolbar को modify कर सकते हैं यहां पर multiple tabs दिये गए architecture model create करने के लिए architecture tab काम आता है structure modeling के लिए structure tab steel tab structure के लिए steel tab और pre casting के लिए pre cast यह सारा आपका civil engineers या architects के लिए use होने वाले tools हैं architecture, architecture use करते हैं structure, steel और pre casting यह हमारे structure engineer होते हैं उससे related tools होता है अब हमें learn करना है Revit MEP MEP के सारे tools आपको मिलेंगे systems tab के अंदर जब आप systems के tab में जाएंगे यहां हमारे सारे tools होते हैं HVAC, mechanical, plumbing and piping और electrical सारे tools हमें यहां नजर आएंगे हमें यह tab सबसे जादा use करना होता उसके अगा यह सारे main tabs कहलाते हैं किसी भी tab में आप जाते हैं तो उससे related नीचे हमारे toolbars open हो जाते हैं इसको हम कहते हैं ribbon toolbar यह ribbon toolbar यह ribbon toolbar कभी shrink भी हो सकता है, छोटा भी किया जा सकता है, जैसे आप देखो यह जो पार के tabs हैं उनके last में modify के side में यहां एक arrow दिया गया है अगर मैं यहां किलिक करता हूँ यहां बहुत सारे option है minimize to tabs tabs minimize हो गए वापस से किलिक करूँ minimize to panel अब केवल मुझे panel दिख रहे हैं HVAC firefighting नाम दिखाव तुबारा से किलिक करूँ minimize to panel buttons अब panel के buttons आगे केवल वापस से किलिक करूँ cycle through all इसका मतलब गया है यह जो side में arrow है जो bracket में बना हुआ है उस पर मैं किलिक करूँगा एक, दो, तीन वापस आगे टोड़ पूरी cycle चलेगी one one steps में change करने के हमें जरूरत नहीं है क्योंकि हमें तो एक expanded ही चाहिए better है हम यहां से इसको tools को use कर पाएंगे इस ribbon toolbar के नीचे यहां एक बार है जो blank है अभी currently यह वाला बार, मेरा cursor आप ध्यान से देखेंगा तो आपको नजर आ जाएगा यह बार यह बार basically command की detailing के लिए होता है जैसे अगर मैं यहां से air terminal को select करता हूँ select करते ही अभी मैं आपको किसी भी command को choose करके दिखाता हूँ for an example मैंने कोई command choose की command को choose करते ही जैको यहां पर कुछ tools आ गया है detail आ गया है modify place यह सब यह जो details आती है यह उस command की detail है जो command आपने select किया तो यह एक तरीके से जैसे autocad में हमारे पास command line होती है ना नीचे कोई भी आप command देते हो तो नीचे उसकी command line में detail दिखाई देती है same इसी तरह rabbit में जब आप किसी command को select करेंगे तो यहां उस command की detailing नजर आएंगी escape कर देंगे command से बाहर आ जाएंगे autocad की तरह उससे नीचे आते हैं तो यहां पर एक properties toolbar दिखाई दे रहा है इससे नीचे आएं तो यहां एक project browser का toolbar दिखाई दे रहा है दोनों up down में होते हैं by default ऐसे set होते हैं यह दो toolbar बहुत ज़्यादा जरूरी है मुझे अगर मुझे projects पर काम कर ला है अगर यह toolbar आपके पास available नहीं है तो आप Revit पर काम नहीं कर पाएंगे आपको बहुत problems आएंगी इन toolbar से ही हम सारे inputs देते हैं अब यह toolbar में बहुत सारे details होती है details को change करने के लिए check करने के लिए मुझे बार बार देखो scroll down यह scroll up करना पड़ेगा detailing के लिए इसी तरह नीचे project browser है उसको भी scroll करना पड़ेगा better option यह होता है एक side left hand side पर तो मैं रखोंगा properties अब यह जो project browser है मैंने इसको click किया mouse का left click press किया hold किया और mouse को ऐसे में drag करूं ड्रैक करके मैं उसको right side ला रहा हूँ जब मुझे कुछ blue color की window दिखाई दे अब दिख रही है अब मैंने इसको button को release कर दिया तो मेरा project browser right side में set हो गया यानि कि एक चीज left side में है properties और एक चीज right side में है project browser आप यहां से set कर सकते project browser आपको project के browse करने में help करता है जैसे आपको कौन से level पर जाना है आपको 3D पर जाना है आपको section create करना है आपको elevation पर जाना है आपको sheet create करना है आपको किसी भी view पर switch करने के लिए जाने के लिए आपके project browser काम आएगा जैसे level 1 level 2 पर जाना है मैं double click करूँगा मैं level 2 पर आ गया मुझे elevation पर जाना है मैं नीचे elevation पर जाके south पर किलिख किया मेरा south elevation open हो गया जहां से मुझे elevation दिख रहा है तो आपके project browser project को browse करने में आपकी help करता है जितने भी tabs आप open करते जाएंगे आपके यहां पर सारे tabs बनते जा रहा है south elevation, level 2, level 1, 3D उसके बाद जितने भी open है आप यहां से भी switch कर सकते है tabs को change कर सकते है जैसे जैसे changes क्लिक करेंगे वैसे tabs change हो जाएंगे left hand side पर properties है अब देखो अभी currently मैंने 3D view open कर रखा है तो properties tab 3D view की ही property को दिखा रहा है अगर मैंने level 1 पर switch किया तो अब यह level 1 की property को दिखा रहा है अगर मैंने level 2 पर switch किया यह मुझे level 2 की property को दिखाएगा अगर मैं south elevation पर switch कर रहा हूँ तो यह south elevation की property को दिखा रहा है that means properties tab का का काम है property को दिखाना By default जिस view पर हम जाते हैं यह properties toolbar हमें उसी view की property को दिखाता है Condition यह है जब तक आप किसी element को select ना करें जैसे for example अगर मैंने यहां आ करके किसी element को select किया जैसे ही मैं element को select करूंगा तो properties toolbar मुझे उस element की property को दिखाएगा अगर मैं selection से बाहर आता हूँ तो वापस से यह उस view की property को दिखाने लबा तो जब तक कोई element select करें नहीं करेंगे या जब तक आप किसी command में नहीं होते तो यह view की property को दिखा रहा है अगर किसी element को select किया उसकी property आ गई या उपर से मैंने किसी command को select किया जिसे mechanical equipment किलिक करते ही यह क्या करेगा उस view की ही property को दिखाएगा pipe select किया मैंने command तो देखो pipe की properties आने लगी अगर मैंने duct को select किया तो नीचे देखो duct की property आने लगी right click करके cancel कर सकते हो या आप escape press कर सकते हो command से बाहर आने के लिए ये भी हो सकता है कभी by mistake आपसे properties toolbar या ये right side वाला project browser ये बंद हो जाएं क्योंकि जब हम starting में होगे हमें इंटरफेस की उतनी जादा practice तो होगी नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कभी आपस ये बंद हो जाएं अगर कभी tabs बंद हो जाएं उनको वापस लाने का तरीका क्या है आप कहीं भी blank screen पर right click करो right click करने से properties में सबसे नीचे देख एक properties का option आता है आप properties पर जैसे क्लिक करेंगे आपका properties toolbar वापस आ गया फिर से right click किया नीचे आप गे browsers ब्राउजर में देखो सबसे बहला option है project browser आप क्लिक करेंगे क्लिक करते ही right side में आपका project browser open हो गया इस तरीके से आप properties toolbar या project browser के toolbar को open कर सकते हैं अगर by mistake close हो जाए एक तरीका तो यह होता है दूसरा तरीका अभी हो सकता है इनको वापस लाने का उसके लिए आपको अपने ribbon toolbar में view वाले tab पर जाना है इस view tab में जब आप जाते हैं view tab में right side में देखो एक user interface का option होता है आप user interface के option पर जाकर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आप यहाँ चेक कर सकते हैं एक option है project browser जैसे आप इसे enable करेंगे वो वापस से enable हो गया again user interface पर जाएए वहाँ पर नीचे की तरफ आएए यह option है properties का आप properties पर क्लिक करेंगे तो वापस से properties toolbar open हो जाएगा इस तरीके से आप अपने toolbar को जो close हो जाएगे गलती से आप उनको वापस open कर सकते हैं री enable कर सकते हैं उसके अलावा नीचे की तरफ आएगा जैसे मैं level 1 पर आ रहा हूँ वापस थोड़ा आगे की तरफ देखना चाहता हूँ नीचे यहाँ आपके पास कुछ उप्शन होते हैं detail को आपको fine देखना है medium देखना है या course देखना है इन detailing के लिए मैं आपको दूसरा example देता हूँ जैसे for an example मेरा कोई project है उस project के अंदर मैंने कोई wall बना रखी है अभी आप देखे तो आपको wall दिखाई दे रही है बस एक अगर in general आप सोचे wall कैसी होती है या तो RCC की होगी या blocks की बनी होगी या brick wall होगी उस पे अगर brick wall है तो उन पे क्या होता है plaster भी किया जाता है inside में outside में या multiple layers की भी wall हो सकती है लेकिन अभी क्योंकि नीचे से details जो है वो आपकी course है आपको दिखाई नहीं दे रही detail अगर मैं medium पर click करूँगा अब आप देखो आपको उसकी details दिखाई देने लगी या लग लग मैं उसको वहाँ से और ज़्यादा fine करूँगा तो मुझे rich details नजर आएंगी यानि कि details चेक करने के लिए multiple layers चेक करने के लिए आपको detail level को fine करना होगा उसके side में दिया गया है visual style जैसे अभी सारी चीज ऐसे नजर आ रही है जैसे 2D में दिखती है अगर आप यहाँ से visual styles पर आएंगे visual styles पर click करेंगे तो जैसे wireframe का option है आपको सारा wireframe में नजर आ रहा है आप दुबारा से click करेंगे यहाँ देखें आप आपको shaded का एक option दिया गया है आप click करेंगे तो आपको यह shaded में नजर आ रहा है वहाँ click करेंगे अभी material की shade दिख रहे है अगर हमें material कोई texture को भी check करना है आप click करेंगे यहाँ से realistic पर click करेंगे तो आपको यहाँ से एक realistic view मिल जाएगा थोड़ा time लेगा तो आपको देखो material का texture भी नजर आ रहा है यह visual style का option होता है मैं वापस से click करूँगा वापस shaded पर आ जाएगा देखो realistic पर जाएगा तो आपको graphics बहुत अच्छे चाहिए आपके system के अंदर systems के अंदर जितने अच्छे graphics होंगे उतना easy होगा आपको उसके visualization को check करना realistic effect चेक करना यानि कि material with texture अगर आपको check करना है तो आप इस तरीके से check out कर सकते हैं देख सकते हैं अभी edges आपको थोड़ी थिक नजर आ रही है बहुत ज्यादा थिक दिख रही है आप अपने quick access toolbar पार आएग जो सबसे उपर quick access toolbar है वहाँ देखो एक option है thin lines अगर मैं click करूँगा अब देखो edges बहुत thin हो गई है वापस से मैं उसे disable करूँगा edges बहुत थिक हो गई है तो better visibility के लिए कभी कभी हो सकता है आपको जब edges बहुत पतली दिखाई दे तो आप उसको disable कर दो अगर ज़्यादा thick दिखाई दे रही है आप उसे enable कर दो इस तरीके से आप use कर सकते हो thick और thin lines की visibility को जैसे line की width होती है AutoCAD में हम set करते है properties में इसी तरह नीचे कुछ options दिए गए हैं इनको one by one हम discuss करेंगे जैसे लिए से आगे बढ़ेंगे इसे हम क्याते हैं interface of Revit Revit का user interface कुछ ऐसा होता है कुछ और चीजे हैं लेकिन initial setup के लिए शुरुआत करने के लिए इतनी information जानना हमारे लिए ज़रूरी है ताकि आप Revit पर work start कर पाएं इस तरह का कुछ interface होता है अब यहां तक अगर कुछ पूछना है किसी को आप पूछ सकते हैं एनिवाग ओके किवल जयान को clear है किसी और को नहीं अब हम थोड़ा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं आगे अगर हम बात करें इसको अब हम बंद कर देते हैं अब देखें जैसे AutoCAD पर हम कांट करते हैं AutoCAD पर जब हम लोग कांट करते हैं तो हम यह decide करते हैं सबसे पहले template चूज करते हैं यह decision के साथ कि हमें किस unit में कांट करते हैं MEP मतलब building services के लिए use होता है अब depend करता है किस तरह के structures हैं अगर आप airport का कोई structure बना रहे हैं आप metro का कोई structure बना रहे हैं आप metro station की बात कर रहे हैं या metro के way duct sections की बात कर रहे हैं हर एक section में अपनी चीज़ें अलाग अलाग हैं यह आप लोगों के लिए यह है availability कि आप लोग कल lecture तक earphone तक at least arrange कर सकते हैं उसमें तो कुछ ऐसा कोई उसना जदा कोशली नहीं है आप लोगों के personal benefit के लिए भी अच्छा है आगे के up gradations के लिए ओके सो जब हम लोग AutoCAD पर काउन start करते हैं कोई भी new drawing बनाना चाहते हैं तो आप क्या use करते हैं new file के लिए control plus n यह use करते हैं new file के लिए जैसे आप control plus n प्रेस करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं कोई भी एक new project को start कर सकते हैं new project को start करने के लिए आपके पास जो performa है वो यह है आप decide करते हैं कि हमें किस unit में काम करना है अब unit को हम in general दो categories में बाढ़ते हैं one is imperial and second one is metric अगर आप बात करेंगे imperial और metric के बीच का difference का तो imperial unit होती हैं जैसे हम बात कर रहे हैं feet, inch, yard, miles यह सब हमारी imperial category की unit होती है अगर आप बात कर रहे हैं metric में जैसे millimeter, centimeter, meter, kilometer यह सब हमारी metric unit होती है current scenario में आप देखें अगर हमें metric, अगर हमें MEP work करना है MEP work सारा हम लोग metric unit को use करते है, millimeter और जहां तक possible है आप लोग भी obviously अभी जितना काम कर रहे होंगे वो सब mm में कर रहे होंगे जैसे आप CAD पर work कर रहे हैं तो obviously CAD में भी हम unit based work कर रहे हैं अब बात ही आती है जैसे और तो CAD फाइल में आप template चूज करते हो work start करने के लिए सिम उसी तरह Revit पर भी work start करने के लिए आपको अपना template चूज करना होगा यहां पर हमें जानना जरूरी है कि हमारा template कौन सा है और कौन से folder में है imperial के लिए जो हमारा template होता है उसका नाम होता है systems default imperial के लिए end में क्या लिखा होना जी है RTE Revit template अगर metric की बात करेंगे तो यहां पर हमारा template का नाम होगा systems default metric end में अगें यह लगा होगा .RTE क्योंकि Revit का template होगा इस पर depend करेगा हमें imperial में unit में काम करना है तो हम यह वाला template चूज करेंगे अगर हमें metric में काम करना होगा तो हम यह वाला template चूज करेंगे लेकिन कौं सा template यह जो imperial का template है यह किस folder के अंदर होता है उसका नाम होता है English imperial वहीं जो metric template होता है वो किस folder के अंदर होता है folder का नाम English तो यह जो हम बात कर रहे हैं यह तो है हमारे template का नाम template name अपने पास कुछ notes बनाते चलना साथ साथ अगर आप help के लिए बनाना चाहें practice में आपके काम आएंगे और यहाँ पर हमारा है folders के नाम folders में इसी में हम थोड़ा नीचे की तरह आते हैं अब बात यह आती है यह folders होते कहा है हमें यह भी पता होना चाहिए कि हमारे जो folders होते हैं वो कहा होते हैं अगर आप folder की locations को जानना चाहते हैं उसके लिए आपको समझना पड़ेगा फोल्डर लोकेशन विंडोस तो आइधिंग 10 होगी आप लोगों के सिस्टम्स में 10 या 11 उसके अलावद हो कोई windows नहीं होगी अभी आप देखें आप किसी भी folder को open करें या इस पीसी पर आएं उपर की तरफ एक view tab होता है एक hidden folders को visible करना जुरूरी है अगर hidden है folders आप c drive में जाएं तो देखो यहां कोई एक folder का नाम होना चाहिए प्रोग्राम data अभी कोई folder ऐसा visible नहीं है प्रोग्राम data के नाम से अगर मैं view tab पर जाता हूं और hidden items को enable करता हूं जैसे ही मैं enable कर रहा हूं कुछ और folders आगे जिसमें से एक folder का नाम है program data कहां है c drive के अंतर c drive में program data folder को open करो program data में मिलेगा autodesk autodesk के अंदर मिलेगा rbt और आपके rabbit का version जैसे 2023 है तो rbt 2023 24 होगा तो rbt 2024 यह folder मिलेगा इसको हम लिख लें c drive c drive के अंदर होगा program data program data का जो folder होगा यह by default क्या रहेगा hidden होता है तो आपको यह folder enable करना पड़ेगा hidden को program data के अंदर कौन सा folder होगा autodesk autodesk के अंदर कौन सा folder होगा rbt 20 23 24 25 तो मैं x x कर देता हूं जो भी version होगा आप उसके folder चेक कर सकते हैं इस folder के अंदर हमारे पास folder होगा templates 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 के अंदर folder मिलेंगे आपको कौन से english और english imperial इन्ही दो folders की तो बात की न हमने यहाँ English imperial और English अब आप चेक करो autodesk rbt 2023 23 23 के बाद आप आए गए यहाँ पर आप चेक कर सकते हो templates का folder है यहाँ जाएंगे इसके अंदर आपको English का folder मिलेगा यह सारे metric templates हैं अगर वापस जाएं English imperial वाले folder पर आएं यहाँ पर यह सारे हमारे imperial के template है मैंने जो templates आपको बोले आप देखो यहाँ systems default यह template हम यूज करेंगे अगर हमें MEP work करना है with imperial unit Revit MEP का काम करना है आपको कौन सी unit यूज करके imperial template यूज करके वापस जाएं English वाले folder पर जाएं यहाँ पर आप चेक करेंगे systems default metric इस template का हम लोग use करेंगे MEP work करने के लिए अगर हमें metric unit में काम करना है जैसे कि millimeter, centimeter, meter उसमें आपको locations पता चल गई यह path आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए अच्छा दूसरा यह भी हो सकता है आप अगर अपने systems पर check करेंगे यहाँ तक जाकर और आपको यहाँ कोई template files मिले ही ना folder तो जरूर मिलेगा बना हुआ ऐसा भी हो सकता इसके अंदर कोई data available ना हो तो क्या आप लोग एक बार अभी cross check कर सकते हैं अपने folder को open करके systems में कि आपके पास यह चीज़े यह templates available हैं या नहीं कोई भी एक दो student try करके please check करेंगे पास availability है अब हमारा सारा focus कहां जाएगा दो templates पर है वो दो templates कौन से हैं एक हमारा यह template है systems default दूसरा template हमारे पास है systems default metric क्योंकि MVP work के लिए हमें यही दो templates use करने होते हैं बस unit अलग अलग है वापस जाते हैं अपने Revit पर Revit पर जाते हैं Ctrl & Press कर सकते हैं आप या आप यहां models में नीचे देखो new का option है इस पर click कर सकते हैं जैसे ही click करते हैं यह क्याता है आप new project बनाने जा रहे है template file चूज करिए अगर आप यहां click करेंगे अब जरूरी नहीं है ना यहां पर कोई template आपके आ रहे हैं उन दोनों में से systems default या systems default metric अगर नहीं आएंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा browse का option दिया गया है आप browse पर click करेंगे click करेंगे तो template files open होंगी folders open होंगे आप उन folders में से जा सकते हो अपना template चूज कर सकते हो open पर click करोगे तो आपको template यहां आ जाएगा systems default dot rte अगर हमें imperial unit में काम करना है हम imperial वाले folder पर जाएंगे वहां से choose करेंगे systems default open करेंगे हमारा आ जाएगा systems default अब क्योंकि हमें हमेशा work अपने MEP का ही करना है तो better है अगर हमारे template drop down में ही visible हो जाएं क्योंकि अभी तो हमने add कर दिये हैं तो आने लगे लेकिन हम यह चाहते हैं हमारे templates by default यहीं पर added आएं हमें हर बार browse करके ढूंना ना पढ़े templates को folders में तो सबसे पहले हम यही चीज़ सीखेंगे कि किस तरह हम अपने templates को इस window पर starting window पर set कर सकते हैं जिससे हमें drop down में हमारे templates नजर आ जाए इसको मैं अभी cancel करता हूँ cancel करता हूँ मैंने आपको बोला था left top corner पर rabbit के icon के side में home tab होता है आप home tab पर click करेंगे तो यह जो window आ रही थी starting window को गयब हो जाएगी अब आपको क्या करना है आपको जाना है उपर file के options में menu bar file file के अंदर आपको right side में नीचे की तरफ एक option होता है options options पर click करेंगे options का एक window open हो जाएगा options के window में यहां fifth option चेक करेंगे file locations file locations पर आप click करेंगे यहां आपको कुछ templates नजर आ रहे हैं जो templates यहां आपको नजर आ रहे हैं वही templates आपको drop down में दिखाई देते हैं by default यहां पर बहुत सारे template अगर होंगे आप एक एक करके उनको remove गर सकते है सारे remove नहीं हो सकते कोई एक ना एक template जरूर रहेगा by default अब हम पहले अपने templates जिनकी हमें जरूरत होती है हम उनको use करेंगे add करेंगे add करने के लिए plus का sign दिया गया है आप plus पर click करेंगे folder आप देख सकते हैं English imperial यहां पर हमारा एक systems default मैंने open कर लिया add हो गया दूसरा हमें add करना है back side उपर आते हैं English के folder में जाते हैं systems default metric इसको select किया open किया systems default metric भी add हो गया अब जिसकी जरुरत नहीं है मैं उसको select करके आटा सकता हूं systems default metric जादा use होता है इसको select करके मैंने उपर कर दिया order भी बदल सकते हो up or down plus add करना minus से remove करना up down के लिए भी arrows है अब systems default metric मेरा सबसे बड़ा template मैंने set कर दिया मैंने इसको okay किया वापस से home पर click किया वही window मेरा वापस आ गया अब क्योंकि मेरे drop down में दो option select किया है systems default metric and systems default आप अगर यहाँ पर अपने model पर जाते है new पर click करते है new पर click करते ही new project का एक option open हो गया है यह आपसे पूछ रहा है template file template file के आप click करो तो देखो दो templates आ रहे है systems default metric and systems default क्योंकि इनी templates की help से हम लोग क्या करते है MEP work करते है मुझे metric में काम करना है select करके क्या करना है create करना है new project को एक और चीज़ हो सकती है इस template को use किया मैंने पहले लेकिन इस template में भी मुझे कुछ customization करनी है और अपना खुद का एक नया template create करना है आगे के लिए future के काम के लिए template से फायदा क्या होगा मेरी default units set हो जाएंगी मैं बताता हूँ कैसे जैसे for example अभी जो default template है मैंने उसे select रखा और मैंने बोला create new project okay किया अब तो जो भी units set up जो भी standards उस template के अंदर मैंने set किया होगा जो set किया हुआ है by default वही सारा standard इसमें open हो जाएगा जैसे आप देखो जब आपने open किया right side में आपका project browser है उसके अंदर आपको कुछ disciplines नजर आ रहे है electrical इसे मैं minimize करता हूँ mechanical में क्या रहा है HVAC इसे minimize करते हैं नीच आ रहा है plumbing plumbing के अंदर केवल plumbing आ रहा है इसे मैं minimize करूँ यहां कही fire fighting तो आपको नजर नहीं आरा discipline बट मुझे fire fighting का भी work करना है उसके लिए मुझे इसके अंदर एक नया discipline add करना पड़ेगा तो better है मैं पहले एक यह सारा काम कर लूँ उसका एक template बना लूँ जिससे मुझे चारो discipline जब भी मैं उस template को choose करके open करूँ तो मेरे चारो disciplines मुझे by default यहां नजर आए हम ऐसा template भी बना सकते हैं अब क्योंकि आज पहला ही lecture है तो उस level पर तो हम नहीं जा सकते कि template कैसे create करते हैं हम पहले ही दिन समझ ले discipline add करना लेकिन template के बारे में हम कुछ general example देख सकते हैं जैसे आप लोग AutoCAD यूज करते हो AutoCAD यूज करने में जब आप new file open करते हो आपको drawing की units set करनी होती है तो आप क्या shortcut use करते हो drawing units के लिए un drawing units में un enter करते हो सेम उसी तरह आप rabbit के अंदर project की unit set करना चाहते हैं तो आप un use कर सकते हैं जैसे मैंने press किया un enter की जरुत नहीं होती un press करते ही मुझे कुछ units दिख रही है जैसे आप check कर सकते हैं यहाँ पर length meter cube में है rabbit में दूसरा benefit यह है जैसे autocad में क्या है अगर unit हम आपने millimeter choose किया तो वो area millimeter square में बताता है और volume millimeter cube में बताता है यहाँ ऐसा नहीं है rabbit में अगर आप length measure करना चाहते है millimeter में area measure करना चाहते है square feet में तो independency है length unit millimeter है मैं area पर करना है square feet में तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कोई tension नहीं है अलग-अलग units भी choose की जा सकती है उसमें कोई भी किसी तरह का problem नहीं आएगा आपको rabbit के अंदर independency है ऐसा नहीं है एक unit select होगी तो सारे inputs सारे output वो उसी unit में बताएगा individual units का selection आराम से आप कर सकते हैं लेकिन क्योंकि मेरे disciplines है mechanical, electrical, plumbing आप यहां top पर देखे discipline का एक option है जहां पर है common अगर मैं यहां discipline पर click करूं तो हमें सारे disciplines यहां नजर आ रहे है जैसे मैं जाता हूं HVAC पर HVAC में जाता हूं तो सबसे पहला जो tool आ रहा है अब आप लोग अगर काम कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा हम लोग hit load calculations करते हैं जो value consider करते हैं उसमें हम लोग unit use कर रहे हैं cubic feet per minute जिसे हम cfm बोलते हैं मालने जहे हमारी measurements calculations जो use करना है हमें cfm unit use करना है तो आप airflow पे click करें और यहां से आपको cfm करना पड़ेगा cubic feet per minute अब ऐसा जब भी मैं किसी new project पे गाम करूंगा मैं template select करूंगा तो मुझे हर बार हर project से पहले यह units setup करनी पड़ेगी अपनी requirement के according इस काम से बचने के लिए तरीका यह है क्यों ना मैं अपना खुद का एक template बना लूँ जिसके अंदर यह सारे formats, सारे standards मैं पहले से set कर दूँ आगे जब भी मुझे काम करना है मैं उसी same template को use करूं और अपने units को set up कर लूँ मैं इस window को यहां से close कर देता हूँ जब मैंने create new पर click किया नया project create किया मैं project के वज़ाए यहां पर select करता हूँ create new project template दो template वही है systems default metric इसी template को use करूंगा लेकिन मैं अपने project का एक नया template create करूंगा ok करूंगा मेरा interface वापस से open हो गया अब मुझे units को set up करना है सबसे पहले तो UN मैंने press किया project units open हो गई अगर मैं वहाँ click करता हूँ जैसे मुझे HVAC की setting करनी है मैं यहां गया मैंने बोला यार मुझे liter per second use नहीं करना CFM use करना है airflow की density भी मुझे CFM के according चाहिए per square feet या per square meter मैंने बोला इस पर square meter में चाहिए click करो यहां पर आ गया मैंने बोला cubic feet per minute square feet मुझे चाहिए मैंने यह unit select कर लिया CFM per feet square इस तरीके से हम अपनी required unit को setup कर सकते है common में जाए slope degree में आ रहा है सही है इसी तरह piping पर जाए density flow flow liter per second में आ रहा है अब यहां पर मुझे जो flow चाहिए वो किसी और unit में चाहिए cubic meter per hour cubic meter per second में चाहिए मैंने उसका unit set कर लिया इस तरह मैं individual units के setup कर लूँगा जब सारे setup complete हो जाएंगे units के मैं ok करूँगा अब मैं यह चाहता हूँ मैं जब भी नया work start करूँँ मेरे यह templates के अंदर by default settings save हो तो मैं क्या करूँगा मैं इसको save करूँगा जैसे ही मैं ctrl s press करता हूँ save करने के लिए तो नीचे आप file का type 6 check कर सकते हैं क्या है template file या निके जो आप save कर रहे हो वो क्या save हो रहा है एक template save हो रहा है मैं यहाँ पर उसको नाम दे सकता हूँ जैसे मैंने बोला MEP template अपने खुद के लिए आप कोई भी नाम दे दो आपको पता होना चाहिए वो template कौन सा है नाम दे कर के मैंने save किया कौन से folder में save हो रहा है English के folder में save हो रहा है मैंने save पर click किया अब यह template मेरा save हो जाएगा by default जब template save हो जाए अब आपको इस template पर काम नहीं करना इसको बंद कर देना है direct अब जब भी मैंने project पर काम करूँगा तो मुझे वो template चाहिए MEP template यूज करना है वो यहाँ है नहीं तो क्या करेंगे browse पर click करेंगे आप यहाँ check करें MEP template यह रहा इसको आपको open करना है लोड हो गया लेकिन हर बार मुझे फिर से browse में जाके लोड करना पड़ेगा तो मैंने जैसे अभी set किया था home tap पर गे file में जाएंगे file में options पर जाएंगे options में आप file location पर जाएंगे यहाँ add पर click करेंगे मुझे कौन सा template यूज करना है MEP template इसको select किया open पर click किया मेरा यह template यहाँ use हो गया इसकी हिरारकी भी बदल देता हूँ मुझे top पर चाहिए सबसे पहला यही selected आए मैंने ok कर दिया वापस home tap को enable किया अब देखो कितना फायदा है जब भी मैं new project बना नहीं जाओंगा मेरा वही template by default आया create करना है नया project ok किया मेरा template open हो गया वही सारे standard जो मैंने set किये थे वो यहाँ set होंगे जैसे un press करके आप unit check करो यहाँ से hvac पर जाओ तो देखो cfm में आ गया airflow airflow की density की cfm पर square feet आ गई इसी तरह आप piping पर जागे चेक करो आपने flow दिया था cubic meter per second वही आ गया तो सारी units जो आपने set की थे यानि कि जो भी standards आपने set किये थे वो सारे standards के according आपने अपना खुद का एक template बना लिया अब हम आगे जब भी नया project पर काम करेंगे हम हमेशा उसी same template को use करेंगे आगे का काम करने के लिए इससे हमें ये benefit मिलता है template set करना यहां तब किसी को कोई doubt अगर है आप बताएं मुचे प्लीज आप बताएं मुचे प्लीज